Welcome to our new video of Wockhardt limited. तो फ्रेंड्स Wockhardt limited की अगर हम बात करेंगे तो क्या स्ट्रैटेजीज हम आगे लेके चल सकते हैं इस पर्टिकुलर शेयर के साथ, वो हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। उससे पहले फ्रेंड्स मैं आप लोगों को रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, प्लीज़ सब्सक्राइब my channel. आपको मेरे चैनल पे लेटेस्ट ट्रेंडिंग और लेटेस्ट अच्छे अच्छे गेन देने वाले शेयर्स के बारे में डेफिनेटली जो है जानकारी मिलती रहेगी, तो प्लीज़ सब्सक्राइब। जल्दी से स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स Wockhardt limited की अगर हम बात करेंगे फ्रेंड्स, तो आज के ट्रेडिंग डे में जो है इसने हाई बनाया था 439 और इसका लो बनाया था 431 <clears throat> और ये जो है क्लोज हुआ है 433 पे। तो फ्रेंड्स ये शेयर तब से मैं बा, मैं बाय करने के लिए बोल रहा हूँ जब इसका प्राइस 400 टच हुआ था। तो लास्ट वन वीक की अगर हम बात करेंगे फ्रेंड्स तो ऑलमोस्ट 455 के आसपास ये जाके आ चुका है नीचे 455.80 और 400 जो है इसका हम स्ट्रॉन्ग सपोर्ट मान के चल सकते हैं फिलहाल की केस में। तो पिछले वन ईयर का चार्ट दिखाता हूँ मैं आपको। मैंने यहाँ पे 400 के रेंज में बाय करने के लिए बोला था और मुझे भी ऐसा लग रहा था कि शायद यहाँ से अच्छा एक रैली हमें देखने को मिल सकता है Wockhardt में। और आप यहाँ पे देख सकते हो कि सॉरी यहाँ पे बोला था मैंने मार्च के आसपास, और उसके बाद आप देख सकते हो इमीडिएटली मार्च अप्रैल में और मई में इसने जो है एट हंड्रेड एंड ज़ीरो फोर का जो है हाई बनाया था। तो ऑलमोस्ट डबल के रिटर्न इसने दिए थे फ्रेंड्स। और यहाँ पे इस पोजीशन पे मैंने ऐसे बोला था कि शायद हम यहाँ पे प्रॉफिट बुक कर सकते हैं नियर बाय यहाँ पे, और इसमें हमें थोड़ी बहुत अगर गिरावट देखने को मिलती है यहाँ से, अगर रैली मिलने को देखती है दिखती है तो अच्छा ही है, लेकिन गिरावट अगर दिखती है तो इसका 400 हम स्ट्रॉन्ग सपोर्ट कंसिडर कर सकते हैं। और ये जो है फिर से गिर के जो था 400 के आसपास कुछ तो आया था उस टाइम पे। तो अभी रिसेंटली फिर से जब इसने 400 का प्राइस टच किया था, मैंने उस समय बोला था कि हम इसको बाय कर सकते हैं या अच्छा खासा रिटर्न में भी दे सकता है। तो फ्रेंड्स ऐसे शेयर में सपोज हम 400 पे बाय करते हैं और अगर ये ऊपर नहीं जाता है तो क्या, तो डेफिनेटली ऊपर अगर नहीं जाता है तो ये रेंज बाउंड खेलेगा, मतलब फोर फिफ्टी फाइव हंड्रेड इस प्राइस रेंज में खेलेगा। तो वहाँ पे अगर आपको लगता है तो आप वहाँ पे प्रॉफिट बुक कर सकते हो। अगर वहाँ पे ऐसा नहीं लगता है आपको कि लॉन्ग टर्म बने रहना चाहते हो और ये अच्छा खासा रिटर्न फ्यूचर में दे सकता है, ऐसा एनालिसिस मेरा है और आपका भी यही एनालिसिस कहता है, तो हम इसको हर डिप पे बाय कर सकते हैं। ये बहुत अच्छा स्ट्रेटजी होता है फ्रेंड्स। जो भी शेयर आपको बहुत अच्छे लगते हैं फंडामेंटली और गारंटीड रहता है, उन शेयर के साथ हम एक मेथड लेके चलते हैं हर एक डिप के साथ बाय करना। जैसे मैंने बोला कि 400 पे हमें ये बाय करना है, मैंने खुद भी उस प्राइस रेंज के आसपास जो है 400 के नियर बाय अपना पोजीशन बनाया है। तो अगर हम उस प्राइस रेंज पे बाय करते हैं और as an example last week ही ये 455 तक गया था, तो 55 रुपीज़ अगर मुझे प्रॉफिट ज़्यादा लगता है पर शेयर तो मैं निकाल सकता हूँ उस टाइम पे। लेकिन अगर नहीं, अगर जो है वो ऊपर जाता है, what if वो 400 के नीचे जाता है, तो वहाँ पे ऐसा स्ट्रेटजीज होना चाहिए फ्रेंड कि सपोज़ अभी हमारे पास 10,000 बजट है और हम उसमें से 4,000 इन्वेस्ट कर चुके हैं 400 के प्राइस पे, तो बचा हुआ मे बी तीन हज़ार हम ऐसी प्राइस रेंज पे बाय बाय करेंगे जब ये नीचे चला जाए, तो फिर हमारा पोजीशन जो है स्क्वायर ऑफ होगा। फिर अगर उसके नीचे जाता है तो डेफिनेटली और हम स्क्वायर ऑफ करेंगे, लेकिन फिर अगर वहाँ से ऊपर आता है तो डेफिनेटली हमारा जो प्रॉफिट रहेगा वो करंट स्ट्रैटेजी से हमेशा अच्छा रहेगा। तो ये स्ट्रैटेजी हम Wockhardt के साथ लेके चलते हैं। मुझे खुद को ऐसा लगता है कि इस पर्टिकुलर शेयर में पोटेंशियल है कि ये आगे बढ़ सके, लेकिन आपको बाइंग पोजीशन बना बनाने के लिए आपको खुद का एनालिसिस भी करना होगा। ये जो वीडियो है ये मैं जो है रेफरेंस के लिए आपको दे रहा हूँ, या फिर आप बोल सकते हो कि एजुकेशनल पर्पस के लिए आपको दे रहा हूँ। तो यही सब डिटेल्स थी फ्रेंड्स जो मैं Wockhardt के बारे में आप लोगों को इस वीडियो में पहुँचाना चाह रहा था। Thank you for watching this video and please subscribe my channel.